हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये video दोस्तों उन लोगों के लिए है जिनका चैनल monetization हो चुका है या फिर उनका monetization disable कर दिया गया है या फिर आप YouTube की लाइफ में आना चाहते हैं। कहने का मतलब है कई बार तो ऐसा होता है कि हम अपना फुल टाइम यानी कि YouTube पर ही देते हैं और YouTube को ही हम सब कुछ मान लेते हैं, ठीक है। और ऐसे में हमारे पास एकदम अचानक मेल आ जाता है कि भाई हमारा जो चैनल का monetization है वो यहाँ पर डिसेबल हो चुका है, या फिर आप यहाँ पर यानी कि monetization के लिए बार-बार अप्लाई कर रहे हैं पर वो आपका वहाँ पर Reused content आ रहा है, ठीक है। आप सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर Reused content क्यों आता है। जैसे कि YouTube की जो पॉलिसी में लिखा है कि वो ये लिखा है, अगर आप किसी की video है जो कि फ्री video कुछ वेबसाइटें हैं वहाँ से हम ले लेते हैं, इसी के साथ में हम फ्री सॉन्ग ले लेते हैं और वहाँ पर हम अपनी मेहनत करते हैं जैसे कि video एडिटिंग वगैरह, ठीक है, और बहुत मेहनत करके हम video को अपलोड कर देते हैं। तो YouTube आपको यहाँ पर Reused content का ऑप्शन देके यानी कि और आपका जो monetization है वो यहाँ पर रिजेक्ट कर सकता है। अब वो रिजेक्ट क्यों करेगा? क्योंकि YouTube कहता है कि आपका उसमें कोई मेहनत नहीं है, ठीक है, यानी कि एडिटिंग को YouTube मानता ही नहीं है। इसी के साथ में अगर आप उसमें अपनी आवाज़ दे देते हैं या फिर अपना फेस दे देते हैं उसके अंदर, ठीक है, तो अब YouTube ये कहता है अगर आप video बना रहे हैं तो उसमें आपकी एक चीज़ ज़रूर होना चाहिए, जैसे कि या तो फेस होना चाहिए या फिर आपकी खुद की आवाज़ होना चाहिए। अब ऐसे में अगर जैसे कि आपकी आवाज़ भी खुद की है और इसी के साथ में फेस भी आपका खुद का है और फिर भी आपके चैनल का जो monetization है वो डिसेबल हो जाता है, तब आपको ऐसे में क्या करना चाहिए। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो कि मेरा चैनल है और उसका यहाँ पर monetization disable कर दिया गया है, ठीक है। अब ऐसे में यह है, अब YouTube की जो टीम है उन्होंने आपको यहाँ पर नहीं भेजा है, जो कि उनका सिस्टम है वो इन सारी चीज़ों को चेक करता है। अब यहाँ पर ये इस तरह की प्रॉब्लम कब आती है, जैसे कि अगर आपका कोई दूसरा चैनल है, ठीक है, तो वहाँ पर आपने उस चैनल या तो समाप्त हो जाता है या फिर आप उस चैनल की video उठा उठाकर आप इस चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो ऐसे में यह है कि वहाँ पर आपको कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर कॉपीराइट क्लेम या फिर किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आती है। पर आप यहाँ पर न्यू चैनल पर अगर आप अपनी video अपलोड कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको Reused content का ऑप्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। और इससे यह है कि जो आपका चैनल का monetization है वो डिसेबल या फिर आपका रिजेक्ट कर दिया जा सकता है, ठीक है। तो YouTube की जो एल्गोरिथम सिस्टम है वो इस चीज़ को चेक करता है कि ये video कहाँ पर है, ठीक है, और इसी के साथ में उन्हीं की ही video कोई डुप्लीकेट video होती है और वो वहाँ पर अपलोडेड हुई भी होती है और ऐसे में उस चैनल को वहाँ पर monetization के लिए भेजा जाता है या फिर वो monetization हुआ हुआ होता है तो उसे वो रिजेक्ट कर देता है उसका एल्गोरिथम सिस्टम से, ठीक है। और इसी के साथ में अब इसे किस तरीके से आपको वापस पाना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमने बहुत सारी मेहनत की हुई होती है और हमारी दो तीन ही video वहाँ पर अपलोड हुई भी होती है हमारी दूसरी प्लेटफॉर्म की ली हुई, ठीक है। तो ऐसे में यह है कि आपको सावधानी पूर्वक ध्यान रखना है, video को किसी भी तरीके को डिलीट नहीं करना है। अगर आपके पास इस तरीके का डीमोनेटाइजेशन का मेल आ जाता है तब, ठीक है। अब आपको यहाँ पर कुछ सावधानी ये बरतनी है, क्योंकि अगर इस तरीके का मेल आता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं भाई, हाँ उस पर दिख रहा है कि आप अपनी एक अपील video बनाकर और आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, उसके बाद जो टीम है वो चेक करेगी, ठीक है। तो अपील video जो बनाने का कुछ तरीका है वो मैं आपको इसमें कुछ बताने वाला हूँ, जैसे कि अपील video किस तरीके से बनाना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको ये video बनाकर दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई आपको इस इस तरीके से करना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर करना नहीं है, कुछ थोड़ा सा आपको अपना दिमाग लगाना है, ठीक है। जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि हम एडसेंस हैं, जन जिन लोगों का चैनल monetization है, ठीक है, और उन्होंने एडसेंस है वो किसी दूसरे का लगा रखा है, दूसरे के नाम पर, और इसी के साथ में चैनल को कोई और यहाँ पर मैनेज करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी लोग हैं उनके बारे में आपको बताना है और video में उन लोगों को दिखाना भी है, ठीक है, ताकि YouTube को लगे कि हाँ भाई ये बंदा एकदम बिल्कुल रियल है और ये रियल तरीके से काम कर रहा है, किसी भी तरीके का फेक काम नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर जो मेरा चैनल का monetization है वो disable हो गया था, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले तो मैं अपनी video में बता रहा था कि यह एक अपील video है, ठीक है। इसी के साथ में जिस तरीके की जहाँ पर मैं video शूट कर रहा था, ठीक है, जैसे कि इस समय मैं पर्दे के आगे मैं यहाँ पर video शूट कर रहा हूँ, तो मैंने दूसरे व्यक्ति से एक जैसे कि मोबाइल है या फिर कैमरा है, उसके ज़रिए मैंने यहाँ पर उस यानी सारी चीज़ों को मैंने दिखाया कि मैं इस तरीके से यहाँ पर भैया video शूट करता हूँ। इसी के साथ में video एडिटिंग किस तरीके से करता हूँ, ठीक है, तो video मैं काइनमास्टर से करता हूँ, कहाँ से काइनमास्टर को लिया है, कौन से एप्लीकेशन से लिया है। इसी के साथ में video का जो थंबनेल होता है वो हम कहाँ से बनाते हैं, किस तरीके से बनाते हैं, तो वो मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल पे बता रहा था और उसके बाद में साइड में यहाँ पर स्क्रीन चल रही थी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर दिखाया। इसी के साथ में मैंने अपना पूरा सेटअप दिखाया उस वीडियोस में। इसी के साथ में चैनल दिखाया कि मेरे चैनल पे इतने सब्सक्राइबर्स हैं और ये चैनल है, और इसी के साथ में इनके नाम पर ये एडसेंस अकाउंट है और इस चैनल पर मैं भी काम करता हूँ, तो हम मिलकर यहाँ पर काम करते हैं। तो ये सारी चीज़ों को मैंने दिखाया। इसी के साथ में video में एडिटिंग किस तरीके से करता हूँ तो मैंने ये भी दिखाया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये कुछ बातों को ध्यान रखना होता है। इसी के साथ में जो YouTube की जो टीम है वो यानी कि इंग्लिश ज़्यादा समझती है, वहाँ के लोग, जो अमेरिका की एप्लीकेशन है, ठीक है, YouTube, तो वहाँ पर अमेरिका में आप जानते हैं कि इंग्लिश चलती है। तो अगर आप video HINDI में बना रहे हैं, हालांकि कई जो लैंग्वेज हैं उन्हें ये सपोर्ट करता है, अगर आप video HINDI में बना रहे हैं तो आपको एक काम और करना है, जैसे कि अपनी video में सबटाइटल्स को ऐड कर देना है। अब सबटाइटल्स आपको इंग्लिश में लिखना नहीं आते हैं तो इसके लिए पहले ही YouTube ने अपने उसमें यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है कि आप HINDI में करके उसके बाद में उसे ऑटो ट्रांसलेट कर देंगे इंग्लिश में, तो वो वहाँ पर इंग्लिश में ही कैप्शन पड़ जाएंगे। इससे रिलेटेड आपको बहुत सारी video मिल जाएंगी, तो उन वीडियोस को वहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद कहने का मतलब ये नहीं है कि अगर आपका डीमोनेटाइजेशन हो गया और आपको यहाँ पर video भी डिलीट करना नहीं है कोई भी, ठीक है, जैसी है video आपको उसी तरीके से रहने देना है, क्योंकि YouTube की कम्युनिटी जो गाइडलाइंस हैं, जो कि पॉलिसी है, तो उनमें साफ-साफ लिखा गया है अगर आप video को डिलीट कर देते हैं तब आपकी जो अपील है वो यहाँ पर अप्रूव नहीं की जाएगी, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा ही नहीं निकलेगा, ठीक है। तो आपको video डिलीट करना नहीं है। इसी के साथ में आपकी video में जो आवाज़ है या फिर चेहरा है तो वो आपको साफ-साफ जो अपील video बना रहा है उसमें आपको बताना है। जैसे कि मेरी video थी तो मेरी भैया उसमें फेस भी खुद का था और आवाज़ भी खुद की थी, थी ठीक है। फिर भी उनके जो एल्गोरिथम सिस्टम ने वहाँ पर जो मेरा चैनल था वो डीमोनेटाइजेशन कर दिया था, ठीक है। तो मैंने उन्हें सब चीज़ बताई कि भाई मैं इस तरीके से video शूट करता हूँ और ये ये जगह है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर video बनाना है, ठीक है। अब इसके बाद में हम बात कर लेते हैं, अगर जो आपकी अपील है वो यहाँ पर चौदह दिन के अंदर अंदर जो YouTube टीम को आपकी जो आपने अपील video बनाकर सबमिट की है उसका आपको रिप्लाई देना ही होगा। अगर उसके बावजूद भी अगर आपका रिप्लाई नहीं आता है तब आप इसमें क्या कर सकते हैं। जैसे कि नब्बे दिन बाद आपका जो वॉच टाइम है वो यहाँ पर चार हज़ार घंटे होना चाहिए, इसी के साथ में आपके एक हज़ार सब्सक्राइबर्स होना चाहिए, इससे कम होना नहीं चाहिए, ठीक है। अगर चौदह दिन के अंदर अंदर अगर आपको रिप्लाई आ जाता है और आपकी जो अपील है वो अप्रूव्ड नहीं की जा सकती है, अगर आपने video अपील video सही से बनाई हुए और इसी के साथ में video में आपकी जो आवाज़ है या फिर चेहरा है तभी आप यहाँ पर वापस पा सकते हैं। इसके साथ में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो कि मेरा चैनल का जो monetization था वो यहाँ पर disable किया गया था, उसके चार दिन बाद मुझे यहाँ पर रिप्लाई आ गया था, ठीक है। कहने का मतलब है मैंने यहाँ पर तुरंत ही अपील नहीं की थी, यानी कि जैसे आज मेरा यहाँ पर जो चैनल का monetization है वो disable किया गया था, उसके बाद में मैंने दो दिन बाद एक अपील video बनाई, यानी कि आराम से जब मेरा मूड फ्रेश हो गया तब, ठीक है। क्योंकि मैं अगर किसी भी तरीके की कोई भी गलती होती है तो मैं तुरंत की तुरंत उस पर एक्शन नहीं लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दो दिन बाद अपील video बनाई थी, उसके बाद ये चार दिन बाद आपकी अपील है वो हमने यहाँ पर अप्रूव कर ली है और जो आपका चैनल का monetization है वो disable हुआ है, वो गलती से हुआ है और हम उसे दोबारा पुनः वापस कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर मेल आ चुका है और इस तरीके से यहाँ पर जो चैनल का monetization है वो दोबारा चालू हो चुका है और हम अर्निंग दोबारा कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत है तो इन्हीं सावधानियों को आपको बरतना है और आप बहुत ही आराम से पा सकते हैं। और आपने किसी दूसरे की video चुरा के डाल रखी है या फिर आपने इतने तरह से video चला के डाल रखी है तो ये अपील सबमिट करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है, तब तो आप अपील ना करें तभी ठीक है, ठीक है। और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।